हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ सभी चंगे होंगे। बच्चों, पिछले वाले वीडियो में आपने Question Number 21 तक सॉल्व करना सीखा था Exercise 1B का। इस वाले वीडियो में हम लोग 22 से आगे जितने भी क्वेश्चन हो सकेंगे उन सभी को सॉल्व करना सीखेंगे। साथ ही इस वीडियो में आपको दो तीन चीज़ें क्लियर करूँगा। फर्स्ट, सबसे पहले तो ये बच्चों के मन में डाउट रहता है कि सर कहाँ पर हम लोग रिमाइंडर को ऐड करें और कहाँ पर सब्ट्रैक्ट करें, ये समझ में नहीं आ रहा। तो वो मैं भी डाउट क्लियर कर दूंगा आपका, ये पहले वाले क्वेश्चन में ही क्लियर हो जाएगा। उसके अलावा एचसीएफ और एलसीएम कहाँ पर लेना रहता है ये भी आपका धीरे धीरे क्लियर होता चला जाएगा, चिंता मत करो। सभी के बारे में आपको डिटेल में समझाऊंगा कि यहाँ पर अगर एचसीएफ लिया जा रहा है तो क्यों लिया जा रहा है, एलसीएम लिया जा रहा है तो क्यों लिया जा रहा है। केवल हम सॉल्व नहीं करेंगे, हम लोग समझेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। साथ ही साथ अपने फ्रेंड से भी इन वीडियोज़ को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि हम class 10 के जो और भी वीडियोज़ हैं ना वो बना सकें। नहीं तो अगर कोई देखेगा नहीं वीडियो तो हम नहीं बनाएंगे, फिर हम बाकी जो बच्चे हमसे पढ़ रहे हैं क्लास 8 तक उनको ही बनाएंगे, ठीक है। तो अपने फ्रेंड से जरूर शेयर कीजिएगा अगर आप चाहते हैं कि हम ये class 10 की वीडियोस बनाएं तो। तो चलिए बच्चे लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो Question Number 22 में बोला जा रहा है कि find the least number which should be added to इतना so that the sum is exactly divisible by 5 6 4 and 3। यानी कि वो छोटा से छोटा नंबर बताओ भैया जिसको जब हम इसमें ऐड करें तो जो हमारा सम निकले ना, यानी कि जब ऐड करने के बाद जो आंसर निकले वो आंसर हमारा इन चारों नंबर से डिवाइड हो जाए। तो हम क्या जानते हैं कि अगर किसी भी नंबर को अपने को डिवाइड करना है दिए हुए नंबर से तो वो क्या होगा, इनका एलसीएम होगा, क्योंकि 5 के टेबल में भी आएगा, 6 के टेबल में भी आएगा, 4 के टेबल में भी आएगा और 3 के टेबल में आएगा, तीनों चारों के टेबल में आएगा, तभी तो वो हमारा जो नंबर है वो डिवाइड होगा ना। इसका मतलब कि हम इसका क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर ये क्वेश्चन रहता कि वो हमको बड़ा से बड़ा नंबर बताओ जिससे हम क्या कर सकते हैं, इन नंबर्स को डिवाइड दे सकते हैं, तो उस कंडीशन में एचसीएफ निकालेंगे। लेकिन अगर यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि वो नंबर बताइए, अपना ये क्या ऐड करना है वो करना है वो सब बाद में ध्यान देना, पहले तो आप ये समझना क्वेश्चन देख करके कि एचसीएफ लूँ या एलसीएम लूँ। तो यहाँ पर यही हिसाब से बोला गया है कि इसमें ऐड करने के बाद जो हमारा आंसर निकले वो डिविजिबल हो जाए इन चारों से। तो डिविजिबल कब होगा, जब वो इनका एलसीएम होगा तभी डिविजिबल होगा। तो सबसे पहले तो अपन इसका एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। तो चलिए जल्दी से अभी इसको स्टार्ट करते हैं, कैसे सॉल्व करना है आपको डिटेल में।
देखो इसको सबसे पहले तो ऐसे लिख लो आप, एलसीएम का 5 6 4 एंड 3 जो भी नंबर दिया हुआ है आपको, फैक्टर आपको पता ही है, इस तरीके से निकालना रहता है, ठीक है। तो यहाँ से एलसीएम क्या निकल जाएगा, देखो सभी में 1 कॉमन है, 1 तो सभी में रहता ही है, उसको लिखोगे नहीं तो भी चलेगा। यहाँ पर ये दोनों 2 हमारे कॉमन मिल रहे हैं तो एक बार 2 लिख लो, यहाँ पर एक 2 ये वाला बच गया तो इसको उतार लो, ये 3 2 में कॉमन है तो एक बार 3 लिख लो, और 5 बेचारा सिंगल है तो इस 5 को लिख लो मल्टीप्लाई में। तो ये हमारा कितना निकल जाएगा यहाँ से, 5 3 जा 15, 15 2 जा 30, 30 2 जा 60 और 61 जा 60 होगा। यानी कि इन सभी का एलसीएम जो है वो 60 है। यानी ये हमारा सबसे, यानी कि वो छोटा नंबर है जिसे हम क्या कर सकते हैं, इन सभी को डिवाइड दे सकते हैं, ठीक है।
यानी कि इनसे मतलब इस सिक्सटी को हम लोग क्या करेंगे, इनसे डिवाइड देंगे। अब अपने को क्या देखना था कि ये सिक्सटी तो दिया नहीं हुआ था हमसे, हमारे पास जो नंबर दिया हुआ बहुत बड़ा दिया हुआ है, दिया हुआ है four two four nine seven, two four nine seven. अब हमारा डिवाइड होता है कि नहीं होता है इनसे, पहले तो आपको ये चेक करना पड़ेगा, क्योंकि हम क्या जानते हैं कि कोई भी नंबर अगर हमारा एलसीएम से डिवाइड हो जा रहा है, इसका मतलब कि वो उसके फैक्टर से भी डिवाइड हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, एलसीएम डिवाइड देंगे, एक एक करके इन लोग से डिवाइड दोगे ना तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसीलिए हमने यहाँ पर एलसीएम निकाला है, ठीक है। तो नाउ अब आप क्या करो, डिवाइड दो हमारा जो भी नंबर हमसे दिया हुआ था वो हमारा क्या नाम है टू फोर नाइन सिक्स वाला, two four nine six nine seven actual में, सॉरी, इसको आप लोग डिवाइड दे दो सिक्सटी से, ठीक है। तो हमारा कितना आएगा, सबसे पहले तो यहाँ पर हमारे पास ट्वेंटी फोर है, तो एक डिजिट में या शुरू का दो डिजिट तो काम बनेगा नहीं, हम लोग और आगे जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास सिक्सटी है, सिक्सटी के टेबल में ट्वेंटी फोर आता नहीं है, तो हम लोग थर्ड वाला नंबर ले लेंगे जो कि है नाइन हमारे पास, तो ये हमारा कितना बन जाएगा टू हंड्रेड फोर्टी नाइन। लेकिन हम लोग क्या जानते हैं सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है ना, उसी तरीके से अगर अपन सिक्सटी फोर जा करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा टू हंड्रेड फोर्टी हो जाएगा। तो सिक्सटी फोर जा टू हंड्रेड आप लोग फोर्टी ले लो, सब्ट्रैक्ट करोगे तो नाइन बचेगा और ये सेवन उतर जाएगा। अब नाइन्टी सेवन आ गया, सिक्सटी टू जा वन ट्वेंटी होता है, तो हम लोग एक टाइम ही लेंगे, सिक्सटी वन जा सिक्सटी, तो बच जाएगा हमारे पास यहाँ से सेवन, और ये नाइन में से सिक्स माइनस हुआ तो थ्री आ जाएगा, यानी कि थर्टी सेवन रिमाइंडर बच रहा है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि मान लो हमको क्या बोला गया था, सबसे पहले तो ये समझना ना, हमसे क्वेश्चन बोला गया था कि हम इस नंबर में कितना ऐड करें ताकि जो हमारा सम निकल करके आए वो इनसे डिवाइड हो जाए, ठीक है। तो इनसे डिवाइड होगा यानी कि सिक्सटी से भी डिवाइड होगा। तो अब देखो यहाँ पर अगर मेरे पास रिमाइंडर बच जा रहा है थर्टी सेवन, अगर यहाँ पर मेरा सिक्सटी आ जाता तब ये तो मेरा पूरा सिक्सटी से डिवाइड हो जाता ना भैया, यानी कि मुझे क्या करना है, इस थर्टी सेवन को ही सिक्सटी बनाना है। तो थर्टी सेवन में कितना ऐड करूँ कि सिक्सटी बन जाए, तो थर्टी सेवन में अगर मैं ट्वेंटी थ्री ऐड करता हूँ तब जाकर के ये मेरा क्या बन जाएगा, सिक्सटी बन जाएगा। और अगर ये मेरा सिक्सटी बन जाता है तो फिर यहाँ पर मेरा रिमाइंडर में माने कि सिक्सटी तो आएगा नहीं, यहाँ पर मेरा फिर क्या बनेगा, सिक्सटी बनेगा, फिर मैं सिक्सटी वन से सिक्सटी कर सकता हूँ। इसका मतलब कि मेरा वो कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो हमको क्या करना है कि इस नंबर में 23 ऐड करना है। अगर हम इस नंबर में 23 ऐड कर देते हैं तो हमारा जो नंबर है वो कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा 60 से, और अगर 60 से डिवाइड हो जा रहा है तो वो कंप्लीट डिवाइड हो जाएगा 5 6 और 4 3 से भी। तो यही इसका बेसिक कॉन्सेप्ट है। आपको स्टेटमेंट वगैरह कैसे लिखने हैं वो आपके टीचर आपको समझाएंगे, मैं यहाँ पर आपको बैठा हूँ बेसिक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए। सबसे पहले आप एलसीएम ले लो, फिर जिस भी नंबर के बारे में बोला जा रहा है उससे एलसीएम से डिवाइड दे दो। आपके पास देखना कि जितना भी रिमाइंडर बचे, मान लो यहाँ पर अगर फोर्टी रिमाइंडर बच जाता तो हम क्या करते उसको ट्वेंटी और ऐड कर देते ताकि हमारा सिक्सटी बन जाए, क्योंकि यहाँ पर तो सिक्सटी है ना, तो अगर ये सिक्सटी बन जाएगा तो फिर ये मेरा पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, रिमाइंडर कुछ नहीं बचेगा। तो हमको इसको ही बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर चूंकि ऐड करने के लिए बोला था इसलिए हमको यहाँ पर कितना ऐड करना पड़ रहा है, ट्वेंटी थ्री ऐड करना पड़ रहा है। अब ये ट्वेंटी थ्री अब निकालो कैसे एग्जाम में, तो डायरेक्ट तो आप लिख नहीं सकते thirty seven plus twenty three equal to sixty. आप क्या करोगे, सिक्सटी में से ही यहाँ पर थर्टी सेवन को माइनस कर दोगे, तो सिक्सटी में से थर्टी सेवन को माइनस करोगे तो भी ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। इसका मतलब यही हमारा रिक्वायर्ड नंबर है जिसको हम इसमें ऐड करेंगे, यानी कि इस कंप्लीट नंबर में, तो हमारा डिविजिबल हो जाएगा ये। तो यहाँ पर हमारा ट्वेंटी टू नंबर का और कुछ नहीं, बस इतना ही करना है। कितना सिंपल था, कॉन्सेप्ट समझ के तुरंत सॉल्व हो गया। चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं।
तो देखो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन में उसमें बोला जा रहा है कि फाइंड द ग्रेटेस्ट नंबर, वो बड़ा से बड़ा नंबर पता कीजिए that will divide 43, 91 and 183, जो इन तीनों को क्या करे, डिवाइड दे सके। ठीक है, हमको देखो यहीं पर समझ में आ जा रहा है कि इसमें क्या करना है, एचसीएफ लेना है। हमको वो नंबर पता करना है जिससे हम इनको डिवाइड दे सकते हैं। पिछले वाले में क्या बोला था कि इन नंबर से हमको डिवाइड देना है उस वाले नंबर को, और इस बार बोला जा रहा है कि आप वो ग्रेटेस्ट नंबर पता करो जो डिवाइड दे 43 को, 91 को और 183 को। तो इनसे डिवाइड देना है, यानी कि हमको क्या करना पड़ेगा, इनसे छोटा नंबर लेना पड़ेगा जो कि हमारा एचसीएफ होता है। एलसीएम तो इनसे बड़ा नंबर होता है। अगर इसी क्वेश्चन में इसको घुमा करके दिया रहता कि वो नंबर पता लगाइए जिनसे क्या कर सके हम लोग इन मतलब उस नंबर को हम लोग क्या करें, इनसे डिवाइड दें, तब हम लोग वहाँ पर फिर एलसीएम निकालते हैं। लेकिन यहाँ पर साफ साफ बोला गया है कि वो नंबर पता कीजिए जिसको आप लोग क्या कर पाओ, जिससे आप लोग डिवाइड दे सको इन तीनों को। अब आगे देखते हैं, यहाँ तो क्लियर हो गया कि एचसीएफ निकालना है। आगे क्या बोल रहा है, so as to leave the same remainder in each case. अच्छा, यानी कि यहाँ पर आप ऐसे नंबर से डिवाइड कीजिए, यानी वो बड़ा से बड़ा नंबर पता कीजिए जो यानी कि इन सभी को डिवाइड देने के बाद सेम रिमाइंडर बचाता हो। तो अब यहाँ पर सेम रिमाइंडर तो बचाता है, इस टाइप से क्वेश्चन हमने पहले सॉल्व किया है, लेकिन इसमें कितना सेम रिमाइंडर बचना चाहिए वो नहीं बोल रहा। अगर वो बोले रहता तो हम लोग जल्दी जल्दी माइनस कर लेते सब में से, जैसे हमने पिछले वाले क्वेश्चन में किया था, है ना, पिछले वाले वीडियो में। लेकिन यहाँ पर अब रिमाइंडर ही आपको नहीं बता रहा है। तो अब जब कभी भी इस टाइप से क्वेश्चन फंसे कि आपको सेम रिमाइंडर भी लाना है लेकिन रिमाइंडर बताया भी नहीं गया है कि रिमाइंडर कितना लाना है, तब आप क्या करोगे, नंबर्स को आपस में सब्ट्रैक्ट करोगे। इसका यही मेथड है, कैसे करना है ये मैं आपको कॉपी में समझाता हूँ। तो देखो ये हमको नंबर दिए हुए हैं, तो यहाँ पर हमसे बोला गया वही कि सेम रिमाइंडर आना चाहिए, लेकिन रिमाइंडर नहीं बताया गया है। तो इस टाइप से क्वेश्चन में आपको क्या करना है, सबसे पहले क्या करो कि आप जो हमारा सेकंड वाला डिजिट है, यानी सेकंड वाला जो नंबर है, उसे फर्स्ट वाले नंबर को सब्ट्रैक्ट करो। तो अगर आप 91 में से 43 को सब्ट्रैक्ट करते हो तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर 11 में से हमारा 3 माइनस हुआ तो 8 आ जाएगा, यहाँ पर 4 में से 4 माइनस हुआ तो 4 आया, यानी कि 44 आ गया। उसके बाद आप थर्ड वाले में से सेकंड वाले को माइनस करो, तो 183 में से अगर आप माइनस करते हो 91 को तो कितना आएगा हमारा, 3 में से 1 माइनस हुआ तो 2 आ गया, 8 में से 9 माइनस नहीं हो सकता, 18 में से 9 माइनस होगा तो 9 आ जाएगा, यानी कि 92 आ जाएगा। अब आप क्या करोगे, दो ठो को हमने माइनस कर दिया, अब थर्ड वाले को माइनस करोगे, यानी थर्ड से आप फर्स्ट वाले नंबर को, तीनों को आपस में एक दूसरे से माइनस होना चाहिए। तो ये हमारा 183 में से आप 43 को माइनस कर दो, तो 183 माइनस में 43 होगा तो कितना आ जाएगा, 3 में से 3 माइनस हुआ तो 0, 18 में से 4 माइनस हुआ तो 14, यानी कि 140 आ गया। यानी कि आपको क्या करना है, इन तीनों नंबर्स का ही एचसीएफ निकालना है। तो आपका जो एचसीएफ निकलेगा वही हमारा नंबर होगा सबसे बड़ा, जो इन नंबर्स को डिवाइड देगा तो सेम रिमाइंडर आएगा। अब यहाँ पर आप लिख लीजिए HCF of 48, 92 and 140। ठीक है, चलिए जल्दी इसमें इनका फैक्टर फाइंड कर लेता हूँ ताकि हमारा वीडियो लेंथी ना हो। तो ये निकाल लिया हमने सभी का यहाँ पर से फैक्टर। अगर आपको सीखना कैसे निकाला जाता है तो वो सब मैंने आपको स्टार्टिंग वाले वीडियोस में दिखा दिया है। बार बार इस चीज़ को करेंगे तो वीडियो फालतू में लेंथी होगा। तो हमने फैक्टर निकाल लिया, आपको पता ही है एचसीएफ का मतलब क्या होता है, जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है। देखो यहाँ पर कॉमन कौन कौन सा मिल रहा है, एक तो 2 यहाँ पर से कॉमन मिल जा रहा है, तो हमारा जो एचसीएफ निकलेगा वो यहाँ से निकल जाएगा एक तो टू, ठीक है, कॉमन मिल गया। उसके बाद एक और टू जो है वो तीनों नंबर में कॉमन मिल रहा है, तो एक बार और टू का यहाँ पर कॉमन ले लो। बाकी कोई भी आपको नंबर देखो सभी में, यानी दो नंबर में मिनिमम आपको कॉमन नहीं दिखेगा, यानी कि ये टू मल्टीप्लाई टू ही हमारा क्या होगा, इसका एचसीएफ हो जाएगा। तो टू टू जो हो गया फोर, यानी कि फोर ही है इन सभी का एचसीएफ। और यही फोर हमारा वो नंबर है जिससे जब हम लोग डिवाइड देंगे ना इसको, इसको और इसको, तो तीनों कंडीशन में आपका सेम रिमाइंडर बचेगा। आइए मैं इसको चेक करके भी दिखाता हूँ आपको। वैसे तो क्वेश्चन में नहीं बोला गया चेक करने के लिए, लेकिन मैं आपको एकदम आपके तसल्ली के लिए चेक करके दिखा देता हूँ। देखो फोर के टेबल में हम लोग का टेन टाइम पे फोर्टी हो जाएगा, डायरेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा रिमाइंडर थ्री बच गया। उसी तरीके से अगर नाइन्टी वन से अगर अपन यानी फोर को डिवाइड देते हैं, सॉरी उल्टा बोल दिया, नाइन्टी वन को अगर हम लोग फोर से डिवाइड देते हैं तो फोर वन जा वही फोर, फोर टू जा एट हो जाएगा हमारा, बच जाएगा हमारे पास वन और फिर वन उतर गया तो फिर से फोर टू जा हमारा एट हो गया, बच जाएगा हमारे पास रिमाइंडर फिर से थ्री। फिर उसी तरीके से वन एटी थ्री जो है इसको भी अगर आप फोर से डिवाइड देते हो तो फोर फोर जा हमारा पहले तो सिक्सटीन आ जाएगा, बच जाएगा हमारे पास कितना यहाँ से टू, ये थ्री उतर गया तो फोर फाइव जा देखो ट्वेंटी आ रहा है, फिर बच गया थ्री। तो देखा हर कंडीशन में आपको क्या हो रहा है, रिमाइंडर सेम बच रहा है। तो जब कभी भी इस टाइप से क्वेश्चन है जहाँ पर रिमाइंडर सेम बचाना हो लेकिन आपको रिमाइंडर नहीं बताया गया कितना बचाना है, तो आप लोग सभी को आपस में सब्ट्रैक्ट कीजिएगा, है ना। पहले सबसे पहले क्या कीजिएगा, दूसरे वाले से फर्स्ट वाले को, फिर यहाँ पर थर्ड वाले से सेकंड वाले को, और फिर लास्ट में थर्ड वाले से फर्स्ट वाले को, इसे माइनस करके जो भी नंबर है उनका एचसीएफ निकाल दीजिए, आपको जो रिक्वायर्ड नंबर है वो पता चल जाएगा। तो हमारा ट्वेंटी फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, find the least number which when divided by twenty, twenty five, thirty five and forty. वो छोटा से छोटा नंबर पता कराओ, है ना, जिसको जब हम लोग डिवाइड दें इन चारों से, यानी कि हमको एक नंबर पता करना है जिनको हमको डिवाइड देना है इन चारों से। इसके मतलब हमको क्या करना है, इसका एलसीएम लेना है। यहाँ पर ध्यान रखना ना कि हमको दूसरा नंबर पता करना है जिनको उस वाले नंबर को हमको डिवाइड देना है इन चारों से, तो यहाँ पर एलसीएम निकलेगा, तभी तो फिर हम लोग उस नंबर को इनसे डिवाइड देंगे। अब आगे देखते हैं क्या बोला जा रहा है, है ना। Leave remainder fourteen, nineteen, twenty nine and thirty four respectively, यानी कि वो हमारा जो नंबर निकलेगा ना उसको जब हम लोग ट्वेंटी से डिवाइड देंगे तो हमारा कितना आएगा, फोर्टीन रिमाइंडर आएगा। ट्वेंटी फाइव से डिवाइड देंगे तो नाइनटीन रिमाइंडर आएगा, थर्टी फाइव से डिवाइड देंगे तो ट्वेंटी नाइन रिमाइंडर आएगा, और फोर्टी से डिवाइड देंगे तो थर्टी फोर हमारा रिमाइंडर आएगा। वही हमको नंबर पता करना है। तो सबसे पहले तो अपने को यहाँ पर से एलसीएम निकालना पड़ेगा, ये मैंने उसको जल्दी से निकाल लेते हैं। तो देखो गिवन नंबर हमारे पास है twenty, twenty five, thirty five, forty. हर बार हम लोग H C F L C M इस टाइप से निकाल रहे हैं। मैंने आपको जो पहला वीडियो बनाया था उसमें बताया था ना कि केवल एक मेथड नहीं है H C F L C M निकालने का, एक तो फैक्टर वाला है और दूसरा मेरा डायरेक्ट वाला भी मेथड है, एक तो डिवाइड वाला मेथड तो रहता ही है, वो सब अलग चीज़ है। फिलहाल आप लोग को मैं यहाँ पर जो ये वाला क्वेश्चन है इसको मैं डिवाइड वाला मेथड भी बता देता हूँ। डिवाइड यानी कि सॉरी मेरा जो डायरेक्ट मेथड होता है ना, जिसके बारे में मैंने आपको Question Number 1 में बताया था स्टार्टिंग में, वो मेथड भी आप लोग सीख लो, बहुत ज़्यादा काम आएगा, एग्जाम में उससे टाइम बचता है। जैसे देखो क्या है आपके पास, ट्वेंटी है, ट्वेंटी फाइव है, थर्टी फाइव है और फोर्टी है। इन सभी नंबर को आप तो एक बार लिख लो, अलग अलग नहीं निकालना, फैक्टर आपको एक ही साथ करते जाना है। अब देखो ये जो सभी नंबर है हमारे वो किससे डिवाइड हो रहे हैं, सबसे छोटा नंबर ले लो, तो यहाँ पर हमारा अगर एचसीएफ लेना रहता तो हम लोग सेम नंबर देखते कि सभी जो है वो सेम नंबर फाइव से डिवाइड हो रहे हैं। लेकिन अभी चूँकि एलसीएम लेना है तो आप लोग छोटे नंबर से स्टार्ट करो। जैसे देखो ट्वेंटी जो है मेरा ये टू से डिवाइड हो रहा है ना, तो अगर कोई भी नंबर मेरा टू से डिवाइड होगा तो हम लोग पहले टू से ही स्टार्ट करेंगे। हमारा जो फैक्टर चलता है, हमारा जो प्राइम नंबर है वो कौन कौन सा है, टू है, थ्री है, फाइव है, सेवन है। तो इसी तरीके से आपको चलना है। अभी टू से डिवाइड हो रहा है तो हम लोग टू से पहले करेंगे। टू टेन जो हो जाएगा ट्वेंटी, ये ट्वेंटी फाइव मेरा उतर जाता है। थर्टी फाइव जो डिवाइड नहीं हो रहा है टू से उसको आपको कुछ नहीं करना है, यानी कि डेसिमल में डिवाइड कर दिया, कुछ नहीं, जो डिवाइड हो रहा है केवल उसी को डिवाइड करना है। तो ये दोनों डिवाइड हो गए। उसके बाद अब मेरा फिर से ये टू से डिवाइड हो रहा है, ये दोनों फिर से मैं टू से करूँगा, टू फाइव जा टेन, ये ट्वेंटी फाइव को उतार दो, थर्टी फाइव को उतार दो, और ये टू टेन जा हमारा ट्वेंटी हो जाएगा। ठीक है, अब ये मेरा क्या आ गया यहाँ पर टेन आ गया। तो अब अगर मैं देखूँ इसको तो ये सभी नंबर हमारे पास फाइव से हो रहे हैं, लेकिन जो लास्ट वाला नंबर है वो टू से डिवाइड हो रहा है। तो जब तक टू से होगा एक नंबर भी ना, तब तक आपको करते जाना है। ये फाइव हमारा उतर जाएगा, ट्वेंटी फाइव भी उतर जाएगा, थर्टी फाइव भी उतर जाएगा, और ये मेरा जो है टू फाइव जा टेन। अब ये मेरा टू से कोई भी नंबर डिवाइड नहीं हो रहा। अब सभी जो नंबर हमारे फाइव से डिवाइड हो रहे हैं तो फाइव से आप डिवाइड कर दो, फाइव वन जा फाइव हो गया, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और फाइव वन जा फाइव। अब मेरा ये फाइव से होगा डिवाइड, तो फिर से फाइव वन जा फाइव, ये वन और वन तो आ गया, बस आपको वन वन ही लाना है, लास्ट में ये सेवन बचा हुआ है। तो अब ये सेवन मेरा सेवन से डिवाइड होगा, तो सेवन वन जा सेवन, सभी अब मेरे कितने आ गए, वन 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 आ गए। तो लास्ट में आपको सबका वन लाना है, ये ध्यान रखना है। तो ये जो हमारे नंबर निकले हैं ना, बस इनका ही आप मल्टीप्लाई करो, आपका जो है ना एलसीएम निकल जाएगा। तो ये ज़्यादा ईजी है, अगर आप इसका प्रैक्टिस कर लेते हो एक बार तो फैक्टर वाले ज़्यादा ईजी आपको ये लगेगा, इसमें आपका टाइम भी बचेगा। तो यहाँ पर हम लोग एलसीएम डायरेक्ट लिखता हूँ, इक्वल टू हो जाएगा two multiply two multiply two multiply five multiply five और मल्टीप्लाई में सेवन। तो जब आप इन सभी का आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो देखो फाइव टू जा टेन हो जाएगा और फाइव टू जा टेन हो जाएगा और सेवन टू जा मेरा हो जाएगा यहाँ पर से फोर्टीन। तो फोर्टीन मल्टीप्लाई टेन मल्टीप्लाई टेन कितना होता है हंड्रेड, और हंड्रेड का फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टीन हंड्रेड आ जाएगा। यानी कि जो एलसीएम है हमारा वो फोर्टीन हंड्रेड है। अब हमसे क्या बोला था कि पहला कंडीशन क्या था कि जब हमारे पास वो बड़ा से बड़ा नंबर पता करना है, सॉरी वो छोटा छोटा नंबर पता करना है जिसको जब हम लोग ट्वेंटी से डिवाइड दिए तो जो हमारा रिमाइंडर है वो फोर्टीन बचे। ठीक है, यानी कि अगर मान लो मैं ट्वेंटी से अगर फोर्टीन को माइनस करता हूँ तो मेरा कितना आता है यहाँ पर सिक्स आता है। उसी तरीके से अगला कंडीशन हमसे बोला था कि ट्वेंटी फाइव से जब आप माइनस कीजिएगा ना, आ, कि जब आप उसको ट्वेंटी फाइव से डिवाइड दीजिएगा तो उस कंडीशन में आपका रिमाइंडर कितना बचेगा, नाइनटीन बचेगा। तो आप क्या करो, उसी रिमाइंडर को माइनस करो, ट्वेंटी फाइव में से अगर आप नाइनटीन माइनस करोगे तो भी आपका सिक्स आएगा। फिर हमसे बोला गया था कि थर्टी फाइव से जब आप डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर ट्वेंटी नाइन बचता है, तो थर्टी फाइव से ट्वेंटी नाइन को डिवाइड माइनस कर दो तो भी आपका सिक्स आएगा। उसके बाद लास्ट कंडीशन बोला था कि अगर आप फोर्टी से डिवाइड देते हो तो उस कंडीशन में आपका रिमाइंडर थर्टी फोर बचेगा। तो अगर इन दोनों के माइनस करते हैं तो सिक्स आता है। तो देख रहे हो आप हर जगह हमारे क्या हो रहा है, माइनस करने के बाद सिक्स आ रहा है। इसका मतलब कि वो जो मेरा रिक्वायर्ड नंबर है, अगर हम लोग इसके एलसीएम में से सिक्स को माइनस कर दे तो हमको वो रिक्वायर्ड नंबर पता चल जाएगा। तो नाउ Now required number, तो हमारे पास एलसीएम है वन फोर फोर जीरो जीरो, उसमें से माइनस कर देते हैं सिक्स, क्योंकि सभी कंडीशन में हम लोग जब सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं रिमाइंडर को तो भी हमारा सिक्स ही आ रहा है, तो यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर दो सिक्स को, तो यहाँ पर फोर हंड्रेड में से सिक्स माइनस होगा तो कितना आ जाएगा, थ्री हंड्रेड नाइन्टी फोर आ जाएगा, ठीक है। यानी कि one thousand three hundred ninety four ही हमारा वो बड़ा से सॉरी सबसे छोटा नंबर है, one thousand three hundred ninety four वो सबसे छोटा नंबर है जिससे जब आप ट्वेंटी को डिवाइड दोगे तो रिमाइंडर आपका फोर्टीन बचेगा, ट्वेंटी फाइव को डिवाइड दोगे तो नाइनटीन बचेगा, थर्टी फाइव को जब आप डिवाइड दोगे तो आपका रिमाइंडर यहाँ पर से ट्वेंटी नाइन बचेगा और फोर्टी को डिवाइड दोगे तो थर्टी फोर बचेगा। आप चाहो तो एक बार आंसर को अपने कैलकुलेटर वगैरह में चेक कर सकते हो, क्योंकि डिवाइड दोगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो ये आपका फाइनल आंसर है। इस टाइप से क्वेश्चन को आपको ऐसे सॉल्व करना है। चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसे सॉल्व करते हैं। तो देखो ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि इन ए सेमिनार, एक सेमिनार हो रहा है, है ना, हुआ या फिर the number of participant in Hindi, English and mathematics are sixty, eighty four and one hundred eight respectively. तो उस सेमिनार में जो बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो हिंदी वाले जो हैं वो सिक्सटी हैं, इंग्लिश वाले एटी फोर हैं और मैथ के जो सेमिनार में पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो टोटल वन हंड्रेड एट हैं, यानी कि मैथ ज़्यादा बच्चों को पसंद है। तो find the minimum number of room required, तो बताइए कम से कम कितना रूम लगेगा इफ इन ईच रूम, अगर प्रत्येक रूम में, हर रूम में the same number of participant are to be seated, यानी कि बराबर बच्चों को बैठाया जाए, and all of them being in the same subject, और उनका जो सब्जेक्ट हो वो भी सेम हो। यानी कि देखो क्या बोल रहे हैं ना, इस टाइप से क्वेश्चन आपने ना क्लास सेवन एट में कर रखा है, वहाँ पर आपके पास उस टाइप से क्वेश्चन आता था कि इस रो में कितने टोमेटो लगाया जाए या उस रो में कितने बच्चों को बैठाया जाए, उसी टाइप से क्वेश्चन है, बस यहाँ पर रूम में कर दिया गया है। तो हम क्या करते हैं कि इन सभी का एचसीएफ निकाल देते हैं, तो अपने को वो नंबर पता चल जाएगा जो सभी रूम में बैठाने हैं। फिर टोटल कितना रूम लगेगा तो हम लोग वहाँ पर डिवाइड करके निकाल सकते हैं आसानी से। शायद ओरली समझा रहा हूँ तो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, आइए मैं आपको इसको कॉपी में समझाता हूँ। तो देखो यहाँ पर हमारे पास नंबर और जो पार्टिसिपेंट है सिक्सटी दिया हुआ है, एटी फोर इंग्लिश वाला, वन हंड्रेड एट दिया हुआ है मैथ के लिए। हम क्या करेंगे यहाँ पर एचसीएफ निकालेंगे ताकि हमको पता चल सके कि एक रूम में टोटल कितने बच्चे बैठने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास एचसीएफ निकाले, जैसे देखो पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको, सॉरी पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको क्या किया, इस वाले मेथड से एलसीएम निकालना सिखाया डायरेक्ट मेथड से। अब हम लोग इसी मेथड से एचसीएफ निकालना सीखेंगे, ये और ज़्यादा ईजी है। देखो इसमें क्या रहता है ना कि आपको उसी नंबर से डिवाइड देना है, जैसे पिछले वाले में हमारा क्या था कि बस सबसे छोटा नंबर जिसे एक भी नंबर हमारा डिवाइड हो रहा है हमको डिवाइड देना था, जैसे टू से अगर डिवाइड हो रहा है तो टू से डिवाइड देंगे। यहाँ पर क्या है कि तीनों नंबर हमारे सेम नंबर से डिवाइड होना चाहिए, जैसे अपन कट करते हैं ना ऊपर नीचे सेम नंबर से, वैसे यहाँ पर ध्यान दो कि तीनों नंबर हमारे टू से अगर डिवाइड हो रहे हैं तो आप टू से डिवाइड दोगे, अगर थ्री से डिवाइड हो रहे हैं तो थ्री से करोगे, अगर फाइव से डिवाइड हो रहे हैं तो फाइव से करोगे, है ना, अलग अलग आप नहीं करोगे। जैसे वहाँ पर उतर जा रहा था ना, जैसे हमारा मान लो एटी फोर नहीं होता तो हम लोग एटी फोर को उतार देते, लेकिन ऐसा यहाँ पर नहीं है, आपको तीनों को ही डिवाइड देना है तभी एचसीएफ निकलेगा। तो देखो लास्ट में जीरो है, फोर है और एट है, यानी कि दोनों हमारे जो है वो टू से डिवाइड हो रहे हैं। मैं टू से कर देता हूँ, थर्टी टाइम पे ये आ जाएगा, फोर्टी टू टाइम पे ये आ जाएगा और फिफ्टी फोर टाइम पे हमारा वन हंड्रेड एट आ जाएगा टू से डिवाइड देने के बाद। अब देखो ये तीनों किससे डिवाइड हो रहे हैं, तो लास्ट में फोर है, टू है और जीरो है, यानी फिर से टू से डिवाइड हो रहा है। टू का टेबल फिफ्टीन टाइम पढ़ेंगे तो हमारा थर्टी आ जाएगा, ट्वेंटी वन टाइम पढ़ेंगे तो हमारा फोर्टी टू आ जाएगा और ट्वेंटी सेवन टाइम पढ़ेंगे तो हमारा फिफ्टी फोर आता है, ट्वेंटी सेवन टू जा फिफ्टी फोर होता है।
अब क्या तीनों हमारे टू से डिवाइड हो रहे हैं क्या? तो नहीं हो रहे हैं। तीनों हमारे किससे डिवाइड हो रहे हैं? जैसे देखो ये तो मेरा फाइव से डिवाइड हो रहा है, लेकिन ये दोनों फाइव से डिवाइड नहीं हो रहे हैं। तो टू और टू के बाद हमारा जो अगला नंबर आता है वो एक्चुअल में थ्री आता है। मैं बस आपको फाइव जबरदस्ती बता रहा हूँ। एक्चुअल में आपको टू के बाद थ्री के पास जाना है, फिर फाइव के पास जाना है, फिर सेवन के पास जाना है, इस तरीके से आपको प्राइम नंबर में बढ़ना है। तो हमारा ये थ्री से तीनों देखो डिवाइड हो रहे हैं, तो थ्री से करो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, सेवन जा ट्वेंटी वन, नाइन जा हमारा हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब देखते हैं हम लोग कि ये हमारा फाइव से डिवाइड होगा, ये हमारा सेवन तो सेवन से डिवाइड होता है, जो नाइन है वो हमारा थ्री से डिवाइड हो सकता है अगर अपन चाहें तो। तो अगर हम लोग एलसीएम निकालते हैं ना, तो यहाँ पर अभी इसको हम लोग और आगे सॉल्व करते हैं, यानी कि इसको एक बार हम लोग थ्री से फिर डिवाइड करते हैं, फिर थ्री से डिवाइड करते हैं, फिर फाइव से करते हैं और फिर सेवन से करते हैं। लेकिन अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, एचसीएफ निकाल रहे हैं। तो जब तक हमारा सेम नंबर से डिवाइड होगा तभी आपको डिवाइड करना है, उसके बाद आपको छोड़ देना है, यानी कि अब आपको डिवाइड ही नहीं करना। तो एचसीएफ इसका निकल जाएगा two multiply two multiply three, तो टू थ्री जो हो जाएगा फोर और सॉरी थ्री टू जा सिक्स और टू जा ट्वेल्व, यानी कि जो इसका एचसीएफ निकला इन चार तीनों नंबर का वो ट्वेल्व निकला। तो देखा आपने, अगर आप लोग अलग अलग फैक्टर फाइंड करते हो तो टाइम भी ज़्यादा लगता है, फिर कॉमन देखना पड़ता है, तो उससे ज़्यादा ईजी मेथड ये है। आप लोग अपने टीचर से बता दीजिएगा सर जी हमको ये मेथड अच्छा लगता है, हम इसी मेथड सॉल्व करेंगे। आपके टीचर भी कुछ नहीं बोलेंगे, क्योंकि मैथ को सॉल्व करने के कई सारे मेथड होते हैं। मेरा जब मन करता है जो मेथड से मैं उस मेथड से सॉल्व करता हूँ। तो ये मेथड आपके लिए मेरे हिसाब से ईजी है। तो एचसीएफ निकल के ट्वेल्व, इसका मतलब कि एक रूम में हमारे पास ना टोटल ट्वेल्व नंबर बैठने वाले हैं, ठीक है, सॉरी ट्वेल्व नंबर यानी कि ट्वेल्व बच्चे बैठने वाले हैं। तो टोटल हमारे पास स्टूडेंट कितने हैं वो देख लो आप। तो टोटल हमारे पास स्टूडेंट हैं, टोटल स्टूडेंट्स या फिर पार्टिसिपेंट लिखना आप लोग यहाँ पर, क्योंकि स्टूडेंट वर्ड यूज़ नहीं किया है, मैं बस स्टूडेंट ऐसे ही लिख देता हूँ। तो सिक्सटी है प्लस एटी फोर और प्लस में वन हंड्रेड एट। चलो तो सभी को ऐड करो तो जल्दी से, एट और फोर ट्वेल्व का टू हो गया, कैरी हो जाएगा हमारे पास वन, ये हो जाएगा हमारा टेन, सॉरी वन और एट हमारा कितना हो जाएगा सिक्सटीन, सॉरी यार मैं क्या क्या बोल रहा हूँ, एट और सिक्स हो जाएगा हमारा फोर्टीन और वन, फिफ्टीन का फाइव, कैरी हो गया वन, तो ये वन और वन टू, मैं वो डायरेक्ट ऐड करने लग गया था इसीलिए मैं गलत कर रहा था। तो two hundred fifty two total student हैं। देखो यहाँ पर अब इसको समझना है, यहाँ पर कैसे निकलेगा, नंबर ऑफ रूम कैसे निकलेगा ना, नंबर ऑफ रूम, ठीक, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ रूम लिख लो आप, रिक्वायर्ड नंबर ऑफ रूम्स। तो देखो टोटल 252 स्टूडेंट हैं और हर रूम में 12 बच्चों को बैठाना है, तो टोटल कितने रूम लगेंगे ये जानने के लिए हम लोग क्या करेंगे, 12 प्लस 12 प्लस 12 ऐसे भी कर सकते हैं कि 12 12 करके हम लोग लास्ट में 52 ले आएंगे ऐड कर करके, लेकिन उतना लंबा चौड़ा ऐड करने से टाइम वेस्ट होगा। हम लोग क्या करेंगे, डायरेक्ट 252 को डिवाइड देंगे 12 से। जब आप इसको कटपीट करोगे तो आपका आंसर निकल के आएगा 21, यानी कि अगर अपने पास 21 रूम है तो हम सभी रूम में क्या करेंगे, 12-12 बच्चों को बैठाएंगे और टोटल हमारा जो नंबर पहुंच जाएगा वो 252 पहुंच जाएगा। आप चाहो तो चेक कर सकते हो, 12 12 करके आप twenty time twenty one time add करने से अच्छा 12 मल्टीप्लाई 21 करो, आपका 252 आ जाएगा आंसर। इसका मतलब कि एक रूम में अगर 12 बच्चे को अपन बैठाते हैं तो टोटल हमारे पास 21 रूम की जरूरत पड़ेगी। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। I hope आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर कुछ डाउट हो तो आप मुझसे Telegram या Instagram के थ्रू पूछ सकते हैं। चलिए जो अगला क्वेश्चन है जल्दी से उसे भी सॉल्व करते हैं।
तो ये रहा हमारा ट्वेंटी सिक्स नंबर का क्वेश्चन, ये भी सिमिलर है। इसमें बोला जा रहा कि three set of English mathematic and science book containing three hundred thirty six, two hundred forty and ninety six book respectively, यानी कि हमारे पास तीन बुक्स हैं, इंग्लिश के हैं टोटल थ्री सिक्सटी है ना, थ्री थर्टी सिक्स, मैथ के हमारे पास टू फोर्टी हैं और साइंस के हमारे पास नाइन्टी सिक्स बुक्स हैं। आपको क्या करना है, have to be stacked. Stacked मतलब समझते हो ना, स्टैक्ड मतलब कि एक के ऊपर जैसे अपन रेक वगैरह में किताबों को रखते हैं ना सजा करके, या फिर आप स्कूलों में देखना कि बहुत सारे जब किताब आता है गवर्नमेंट स्कूल में बांटने के लिए तो एक के ऊपर एक किताब को रखा जाता है, उसको स्टैक बोलते हैं। ग्रुप का जो ग्रुप होता है एक तरह से कह लो उसको स्टैक कहा जाता है, ठीक है। अब उनको इस तरीके से अपने को स्टैक करना है, इस तरीके से एक के ऊपर एक रखना है ताकि all the books are store subject wise, ताकि बुक जो है वो सब्जेक्ट वाइज ही रखे जाएँ। जैसे कि मैथ के ऊपर मैथ का ही बुक रहे, इंग्लिश के ऊपर इंग्लिश का ही रहे और साइंस के ऊपर साइंस का ही बुक रहे। And the height of each stack is the same, और जो साइज हो स्टैक का, जब हम लोग एक के ऊपर दूसरा बुक रखें तो सभी का सेम हो, जैसे मैथ वाले का सेम हो, साइंस वाले का भी सेम हो, है ना, और इंग्लिश वाले का भी सेम हो, तीनों का जो साइज हो ना किताब के ऊपर जब किताबों रखें हम लोग तो सबका सेम हो। तो अगर मान लो मैं two hundred sorry three hundred thirty six book है, इसको मैं पूरा का पूरा एकदम एक के ऊपर एक रख दूँ तो एकदम बहुत बड़ा स्टैक बन जाएगा। फिर अगर अपन टू हंड्रेड फोर्टी बुक का ग्रुप बनाता हूँ तो उससे छोटा बनेगा, है ना, फिर नाइन्टी सिक्स का एकदम उससे और छोटा बनेगा। तो एक्चुअल में हमारा जो नंबर वहाँ पर जो बन रहा है, यानी साइज जो बन रहा है वो ऊपर नीचे हो जा रहा है। हमको सभी के एकदम बराबर साइज लाना है, यानी कि स्टैक जो होगा वो ज़्यादा होगा। जैसे कि हमारा जो इंग्लिश का जब हम लोग किताबों को रखेंगे ना तो वहाँ पर हमारा ज़्यादा ग्रुप बनेगा, तब तो वो छोटा छोटा मेरा स्टैक बनेगा। उसके बाद हमारा इंग्लिश का उससे भी कम स्टैक बनेगा, और जो हमारा लास्ट में सॉरी मैथ का जो है उससे कम बनेगा, और साइंस का और छोटा बनेगी और ज़्यादा कम हमारा स्टैक बनेगा, ठीक है। अब हम लोग को क्या बोल रहे हैं इसमें, आगे और रीड कर लेते हैं। Books are store subject wise and the height of each stack is same. अब एक लास्ट चीज़ और बोल रहा है, how many stacks will be there, तो उसमें टोटल कितने स्टैक्स बनेंगे आपको ये भी बताना है। तो आइए इस टाइप से क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। सबसे पहले तो अपन ये समझते हैं कि यहाँ पर एचसीएफ लेना है या एलसीएम। पिछले वाले क्वेश्चन मैंने डायरेक्ट एचसीएफ ले लिया था, आपको समझ में शायद नहीं आया होगा, वैसे तो आया होगा, उतना भी खराब नहीं समझाता मैं। इसमें देखो, इसमें आपको क्या बोला जा रहा है कि आपको ग्रुप बनाना है, छोटा ग्रुप बनेगा। ये तो आपको क्वेश्चन समझ के समझ में आ गया है कि आपको जब मैथ का बुक रखोगे तो कम कम बुक रखोगे, फिर साइंस का, क्योंकि अपने को वहाँ पर अलग अलग ग्रुप बनाना है, स्टैक बनाने हैं, ठीक है, एक के ऊपर एक रखना है। तो हमने आपको एक शुरू में ही इस एक्सरसाइज की स्टार्टिंग में एक ट्रिक बताया था कि दिए हुए नंबर से हमारा जो एचसीएफ निकलता है वो छोटा निकलता है। कभी भी जो भी नंबर दिया हुआ रहेगा ना तो एचसीएफ उनसे मैक्सिमम चांस रहता है कि छोटा ही निकले, बड़ा तो कभी नहीं निकलता है, या तो दिए हुए नंबर के बराबर निकलता है या उससे छोटा निकलता है। और जो एलसीएम रहता है वो दिए हुए नंबर से बड़ा रहता है। तो अगर मैं यहाँ पर एलसीएम निकालता हूँ दिए हुए नंबर्स का, यानी कि जो बुक्स है उनका एलसीएम निकालता हूँ, तो वो क्या हो जाएगा, बहुत बड़ा नंबर निकल जाएगा। जैसे कि मान लो इन सभी का एलसीएम मान लो आ गया फोर थाउजेंड, तो क्या मुझे फोर थाउजेंड का ग्रुप बनाना है क्या? बिल्कुल नहीं, उतना तो मेरे पास बुक ही नहीं है। इसका मतलब मुझे क्या करना है, छोटा छोटा काम करना है ना, छोटा छोटा ग्रुप बनाना है ना, तभी तो मेरा स्टैक बराबर होगा। तो इसका मतलब हमको यहाँ पर एचसीएफ ही निकालना है। यानी कभी भी आप देखना क्वेश्चन पढ़ के अगर लगे कि दिए हुए नंबर से आपको छोटा नंबर फाइंड करना है तो वहाँ पर आंख बंद करके आप क्या करो, एचसीएफ निकाल लो। तो हम लोग यहाँ पर एचसीएफ निकालना है। आइए एचसीएफ निकाल के कैसे सॉल्व करना है वो मैं आपको कॉपी में समझाता हूँ।
तो देखो यहाँ पर हमने डायरेक्ट इसका एचसीएफ निकाल लिया है, जो मेथड मैंने आपको अभी समझाया ट्वेंटी फिफ्थ नंबर में। यहाँ पर बस नंबर बड़े थे और कुछ नहीं है। सिंपल आपको क्या करना है, सेम नंबर से डिवाइड देना है, टू से डिवाइड होगा, फिर टू से देखोगे तीनों डिवाइड होगा, फिर टू से डिवाइड होगा और फिर टू से डिवाइड होगा। उसके बाद ट्वेंटी वन, फिफ्टीन और सिक्स आ जाएगा। तो ये जो हमारे नंबर है ये केवल थ्री से डिवाइड होते हैं तीनों नंबर, तो थ्री से डिवाइड दे देंगे तो सेवन फाइव और टू आ गया, जो अलग अलग नंबर से डिवाइड होगा। तो अपने को आगे डिवाइड करना ही नहीं है, जब तक सेम नंबर से डिवाइड होना है तब तक ही करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास जो फैक्टर मिल गया है उन सभी का आपस में मल्टीप्लाई करो तो एचसीएफ जो निकल जाएगा वो फोर्टी एट निकल जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ एचसीएफ मतलब कि हमारा जो एक स्टैक बनेगा उसमें टोटल 48 बुक्स रहेंगे। जैसे देखो हमारे पास टोटल 336 बुक था ना, मैं यहाँ पर ज़्यादा तो बुक नहीं बना रहा हूँ, थोड़ा सा बड़ा सा इस टाइप से बस मैं पहाड़ बना देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो देखो थ्री हंड्रेड मान लो ये टोटल 336 बुक है, ठीक है। हमको क्या करना है, एक इसका यानी इसका जब हम लोग ग्रुप बनाएंगे तो टोटल इतना लंबा चौड़ा तो स्टैक बना नहीं सकते, तो हम लोग 48 का ग्रुप बनाएंगे, यानी एक बुक रखेंगे, उसके बाद एक और बुक रखेंगे, फिर एक और बुक रखेंगे, टोटल मतलब 48 बुक रखेंगे। उसी टाइप से एक और 48 का ग्रुप बनाएंगे, है ना। हम लोग अभी क्या किसके लिए काम कर रहे हैं, अभी हम लोग इंग्लिश वाले बुक के लिए काम कर रहे हैं। टोटल 300 में 36 लिया हूँ जो कि इंग्लिश वाला बुक है, तो फिर हम लोग 48 का ग्रुप बनाएंगे, फिर 48 का ग्रुप बनाएंगे, तो इस टाइप से टोटल बहुत सारा ग्रुप बनेगा। तो टोटल कितना ग्रुप बनेगा इंग्लिश बुक का, ये निकालने के लिए क्या मैं 48 48 प्लस करूँ ताकि जाकर मेरा 360 बने? बिल्कुल नहीं। जैसे मैंने यहाँ पर डिवाइड किया था वैसे यहाँ पर भी मैं क्या करूँगा, यहाँ पर स्टैक निकालना अगर मेरे को इंग्लिश बुक का, स्टैक, स्टैक जैसे लिख देता हूँ मैं, स्टैक की स्पेलिंग क्या थी, S T A C K, stack of English book, ठीक है। इंग्लिश बुक का अगर मुझे स्टैक जानना है तो मैं क्या करूँगा, 336 को डिवाइड दे दूंगा 48 से। जब आप इसको डिवाइड दोगे तो आपका आ जाएगा 7, यानी कि हमारा टोटल जो इंग्लिश बुक का स्टैक बनेगा ना, जो ग्रुप बनेगा टोटल, वो 7 ग्रुप बनेगा। देखो 1 2 3 फिर 4 5 6, टोटल 7 ग्रुप बनेगा। उसी तरीके जब आप मैथ ग्रुप का जब स्टैक बनाओगे तो मैथ का टोटल 240 है, तो 240 को जब आप 48 से डिवाइड दोगे यानी कि टोटल आप वहाँ पर क्या करोगे, मैथ के भी 48 48 का ही ग्रुप बनाओगे, क्योंकि अगर आप 48 से ज़्यादा का बना दोगे तो थोड़ा हमारा हाइट ज़्यादा हो जाएगा। हमको क्या बोला था, सभी स्टैक का हाइट जो है वो सेम होना चाहिए। तो इसका जो आंसर वो 5 हो जाएगा। पानी भी आ गया, शायद आपको आवाज़ आ रहा होगा वीडियो में। तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा फिलहाल के लिए ना। फिर उसके बाद हमारा जो साइंस का बुक है उसमें हमारे पास टोटल कितना है, 96 बुक है। तो 96 को फिर हम 48 से डिवाइड देंगे तो 2 स्टैक बनेगा। 48 का 48 का दो बार स्टैक बनाओगे तो आपका टोटल साइंस का बुक वहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि टोटल हमारे पास 96 ही बुक है। तो हमारे पास 7 स्टैक बनेगा इंग्लिश बुक का, 5 स्टैक बनेगा मैथ के बुक का और 2 स्टैक बनेगा साइंस के बुक का, ठीक है। टोटल हमारे पास 5 7 होता है 12 और 2 हो जाता है हमारा 14। तो टोटल जो स्टैक बन रहे हैं वहाँ पर, टोटल स्टैक जो हो रहे हैं वो seven plus five plus two equal to fourteen हो रहे हैं, ठीक है। यानी कि टोटल वहाँ पर 14 ग्रुप बनेगा बुक का, सॉरी बुक का, जिससे आपका जो बुक का हाइट रहेगा वो सेम रहेगा और सारे के सारे बुक अपने ग्रुप में आ जाएंगे। तो इस तरीके से आपको Question Number - 26 को सॉल्व करना है। आई होप आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो जरूर अपने फ्रेंड मन से शेयर कीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे क्वेश्चन हैं उनको भी मैं आपको इसी तरीके से समझा दूंगा। Thank you for watching.